हेलो दोस्तों, वेलकम माय चैनल. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुक के लिए, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आ रहा हूँ और ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो पूरा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ओके। और प्लीज़ रिक्वेस्ट रहेगी, जो कैंडिडेट मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। चलो स्टार्ट करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर वन है, परंपरागत रूप से गाजर का केक किस प्रकार का आइसिंग फा, फास्ट करता है? इसका राइट उत्तर है cream paneer. Okay, next question, गन्ने को बनाने के लिए कौन सी सामग्री मिल, मिलती है? यानी कि व्हिपिंग क्रीम और malted chocolate. Okay, next question, black forest cake की उत्पत्ति किस देश में हुई थी? ये हुई थी जर्मनी में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, मक्खन के अलावा बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग में मुख्य सामग्री क्या है? पाउडर चीनी। Next question, New Orleans classic bread pudding में किस शरबत शराब का शराब को ऊपर डाला जाता है? वो कौन सी शराब है? वो है bourbon, bourbon. Okay, next question देखेंगे, फैंसी मिठाई ब्रेड अलास्का में तीन घटक क्या हैं? वो इसका राइट आंसर है स्पंज, केक, मेरिंग्यू और ice cream. Okay, next question, question number seven, turtle candy आमतौर पर किन तीन सामग्रियों से बनाई जाती है? इसका उत्तर होने वाला है कारमेल, चॉकलेट और pecan. Okay, question number eight देखेंगे, दुनिया का सबसे महंगा मसाला कौन सा है? वो कौन सा है? केसर दुनिया का सबसे महंगा मसाला में काउंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, question number nine, Scoville scale का प्रयोग किसको मापने के लिए किया जाता है? ये करते हैं मिर्च, मिर्च की तीखी तीखापन को, यानी कि तीखी गर्मी को मापने के लिए करते हैं स्कोविल स्केल का प्रयोग। Okay, next question, question number ten, menu के अनुसार के लिए पाक शब्द है आला कार्टे। ठीक है, मेन्यू के अनुसार पाक शब्द का क्या अर्थ है? À la carte. Okay, next question, चीन का राष्ट्रीय व्यंजन क्या है? पैकिंग बतख। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व, स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय व्यंजन क्या है? Haggis, haggis. Okay, next question, हरी कोट की फलियों का उपयोग क्या बनाने के लिए किया जाता है? इसका उत्तर है बेक्ड बीन्स। फोर्टीन क्वेश्चन देख लेंगे, प्रश्न, मेजीरो कॉफी कोफोविया किसका डर है? मेजीरो कॉफी, मेजीरो कोफो सॉरी फोर्टीन क्वेश्चन देखेंगे, जो है मेजीरो को फोविया किसका डर है? वह है खाना बनाने का डर कहलाता है, मेजोरियो कोफिविया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केसर का मसाला किस फूल से प्राप्त होता है? क्रोकस के फूल से केसर का मसाला प्राप्त होता है। सिक्सटीन क्वेश्चन देख लेंगे, कौन सा देश दुनिया में सबसे बड़े खेत की मेज़बानी करने के लिए जाना जाता है? कौन सा है? वो है मुडान जियांग सिटी मेगा फार्म के साथ चीन लगभग तेईस मिलियन एकड़ ज़मीन ले रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लेंगे, 1830 के दशक के दौरान केचप का उपयोग किस रूप में किया गया था? चिकित्स-, चिकित्सा के रूप में किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन देख लेंगे, उन्नीस सौ चौहत्तर में यूपीसी स्कैनर द्वारा स्कैन किया गया पहला उत्पाद कौन सा था? वो था Wrigley, Wrigley juicy fruit gum, okay. Next question देख लेंगे नाइनटीन, बबल टी की उत्पत्ति किस देश में हुई थी? इसका उत्तर है ताइवान में हुई थी बबल टी की, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडे के सफ़ेद भाग का तकनीकी नाम क्या कहलाता है? जो अंडे की सफ़ेद भाग होता है उसे क्या कहते हैं? एल, एल, एल वन, एल, एल मन कहलाता है, एल वन कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, जापानी मछली फुगु तैयार करते समय रसोइये सावधान रहते हैं क्यों? इसका उत्तर है इसका मांस विषैला होता है, ठीक है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन देख लेंगे, फ्लेजियोलेट क्या है? ये इसका आंसर है वीन। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन देख लेंगे, भारतीय व्यंजनों में रोटी क्या है? रोटी यानी कि चपाती या रोटी एक आटे से तैयार रेगुलर रोटी होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिकित्सीय आपात स्थिति में नारियल पानी का उपयोग किस रूप में भी किया जा सकता है? रक्त प्लाज्मा के रूप में भी किया जा सकता है। ट्वेंटी फाइव देख लेंगे, दुनिया में सबसे ज़्यादा चोरी होने के लिए कौन सा खाना जाना जाता है? वो है पनीर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूके में एस वेडन वेडनेसडे के दिन पहले पारंपरिक रूप से क्या खाया जाता है? पैनकेक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन देख लेंगे, कौन सा देश सबसे अधिक मात्रा में भोजन का निर्यात करता है? कौन सा देश है जो भोजन का सबसे ज़्यादा निर्यात करता है? वो है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। ट्वेंटी एट, ऐसा कौन सा विटामिन है जो अंडे में नहीं पाया जाता है? वो है विटामिन सी। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन देखेंगे, एकमात्र ऐसा खाद्य पदार्थ कौन सा है जो कभी समाप्त नहीं होता यानी कि खराब नहीं होता? वो है मधु, यानी कि जिसे हम शहद बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एक बेकर के दर्शन दर्जन में कितनी राशि आती है?
एक बेकर के दर्जन में कितनी राशि आती है? वो है थर्टीन। ठीक है, वैसे मेरे हिसाब से यहाँ ट्वेल्व होना चाहिए था। ठीक है, आप लोगों को क्या लगता है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएँ, क्योंकि जहाँ से हमने ये मैटर लिया उसमें वहाँ थर्टीन ही लिखा था। ठीक है, अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। हिब्रू में कोसेर शब्द का क्या अर्थ है? इसका अर्थ, कोसेर शब्द का अर्थ है उचित, इसका राइट आंसर है। थर्टी टू देखेंगे, एक ग्राम वसा में कितनी कैलोरी होती है? वो होती है नौ कैलोरी। थर्टी थ्री क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न है आपका, चिकन पकाते समय न्यूनतम सुरक्षित आंतरिक तापमान क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर है एक सौ पैंसठ डिग्री फ़ारेनहाइट। थर्टी फोर क्वेश्चन देखेंगे, सफ़ेद चीनी को ब्राउन शुगर में कैसे बदला जाता है? इसका आंसर है गुड़ गुड़ डालकर। थर्टी फाइव देख लेंगे, डाइजॉन मस्टर्ड किस देश का उत्पाद है? यह है फ्रांस का। थर्टी सिक्स क्वेश्चन, कौन सा देश चॉप स्टिक की शुरुआत के लिए जाना जाता है? वो कौन सा है? चीन है। थर्टी सेवन क्वेश्चन, हिरन का मांस किस जानवर से प्राप्त होता है? हिरन का मांस, इसका राइट आंसर है हिरन से ही प्राप्त होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिरन। ओके, थर्टी एट क्वेश्चन देखेंगे, किस चीनी व्यंजन का शाब्दिक अर्थ मिश्रित टुकड़े हैं? वो है चॉप सुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन, सूप को किस देश में उत्पन्न हुआ है? जो सूप है ये कहाँ से उत्पन्न है? इसकी उत्पत्ति है वियतनाम से। और फोर्टीन क्वेश्चन देख लेंगे, लोकप्रिय पेय माचा किस देश में उत्पन्न हुआ है? ये माचा जो है लोकप्रिय पेय, ये जापान से उत्पन्न है। फोर्टी वन देख लेंगे, चिमीचुरी चिमीचुर्री सॉस की उत्पत्ति किस देश में हुई थी? वो हुई थी अर्जेंटीना से। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी टू, कौन सा एशियाई देश विश्व में चाय का अग्रणी उत्पादन माना जाता है? वो है चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी थ्री, इस व्यंजन को बीन कर्ड के नाम से भी जाना जाता है, वो है टोफू। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैलामारी किस प्रकार की मछली है? व्यंग्य व्यंग्य। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी फाइव, किस राज्य में थैंक्स गिविंग डे पर सबसे अधिक टर्की की खपत होती है? कैलिफोर्निया। ओके, टर्की एक यहाँ पे पक्षी है, ठीक है, और टर्की एक देश भी था जिसने हाल ही में अपना नाम बदल के टर्की ही कर लिया है, ठीक है, टर्की, ठीक है। और एक पक्षी है जो कि खाने के लिए उपयोग में आता है, एक एक तरह के बतख की तरह होता है टर्की। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे फोर्टी सिक्स, ऑस्ट्रेलिया में टोस्ट और पटाखों में कौन सा स्प्रेड आम है? वो है वेजिमाइट। फोर्टी सेवन देखेंगे, सु, सु, सुशी को आमतौर पर किसमें लपेटा जाता है? समुद्री सैलाल में, शैवाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी एट, क्या बादाम को बीज या मेवा माना जाता है? इसे बीज माना जाता है। और फोर्टी नाइन को देखेंगे, मैदा को वसा से पकाकर क्या बनाया जाता है? एक रॉक्स बनाया जाता है। फिफ्टी क्वेश्चन देखेंगे, रोटी किस कारण से फूलती है? खमीर के कारण रोटी फूलती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रोटी किस कारण से फूलती है? खमीर के कारण फूलती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, जमे हुए खाद्य पदार्थों के आविष्कार के रूप में किसे जाना जाता है? यह है कैलरेंस वर्डाइज वर्डा से। ठीक है, next question, question number two है, स्कर्वी इस विटामिन की कमी के कारण होता है, वह है, इसका राइट आंसर है विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे फिफ्टी थ्री। ओके, जानवरों की त्वचा और हड्डियों से कौन सा भोजन बनाया जाता है? वो है gelatin. Okay, next question fifty four, अंतरिक्ष में सबसे पहले कौन सी सब्जी उगाई गई थी? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग नोट जरूर कर लें अपने नोट्स में। अंतरिक्ष में सबसे पहले सब्जी उगाने वाली है आलू। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न है आपका फिफ्टी फाइव, आलू, शलजम और गाजर सभी किस प्रकार की सब्जियां माने जाते हैं? इसका राइट आंसर है ये जड़ वाली सब्जियां हैं, इन्हें हम जड़ मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे फिफ्टी सेवन, विश्व की सबसे बड़ी गाजर का वजन कितना है? तो इसका राइट आंसर होगा दस L B S. Okay, next question देख लेंगे, एक स्ट्रॉबेरी में लगभग कितने बीज होते हैं? एक स्ट्रॉबेरी में लगभग दो सौ बीज होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे फिफ्टी नाइन, किस फल में विटामिन सी अधिक होता है, कीवी या संतरे में? ये दो जो फल दिए गए कीवी या संतरे में कंपेयर करके आपको बताना है, तो इसमें कीवी में सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है। सिक्सटी क्वेश्चन देख लेंगे, चिकन और चमकदार त्वचा वाले आड़ू को किस नाम से जाना जाता है? अमृत के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करें और आई होप आप लोगों को पता होगा कि ये जो कंटेंट आपके लिए मैं लेके आता हूँ कितना टाइम लगता है, कहाँ से कितना मेहनत करता हूँ, उसके बाद ये क्वेश्चन छांट के लेके आता हूँ और काफ़ी टाइम लग जाता है एक पीडीएफ बनाते टाइम में। ठीक है, तो आप लोग वीडियो लाइक करें जिससे मुझे मोटिवेशन मिले आगे वीडियो लाने के लिए, और <clears throat> ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो और अच्छा रहेगा, ज़्यादा लोग देखेंगे तो उन लोगों की भी हेल्प होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे सिक्सटी वन है, अनार के छोटे खाने योग्य टुकड़ों को क्या कहा जाता है? एरिल्स कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एवोकाडो की कितनी किस्में मौजूद हैं? 500 किस्में होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 63, वर्तमान में कौन सी काली मिर्च दुनिया में सबसे तीखी मानी जाती है? ठीक है, ये क्वेश्चन 2021 में पूछा गया है। तो ये है calorie calo calo calorie sorry Carolina Reaper. Okay, next question देख लेंगे। प्रश्न है, इटालियस के लिए किस सब्जी को पागल सेब के रूप में भी जाना जाता है? वो है बैगन। 65 क्वेश्चन है, आर्थर टर्नर का पौधा किस प्रकार का फल पैदा करता है? वो है सेब। नेक्स्ट क्वेश्चन 66, ब्रोकली की उत्पत्ति किस महाद्वीप से में हुई थी? ये यूरोप में हुई थी। और 67 क्वेश्चन है, एक खीरे में कितने प्रतिशत पानी होता है? 90% खीरे में पानी होता है। 68 क्वेश्चन देख लेंगे, संतरे के अंदर के भाग को क्या कहते हैं? कार्पेल कहते हैं, ठीक है, कार्पेल कहते हैं। और यहाँ पे 69 क्वेश्चन देख लेंगे, सबसे पहले स्ट्रॉबेरी किस देश में उगाई गई थी? फ्रांस में उगाई गई थी, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर 70 देख लें, पिंक लेडी किस प्रकार का फल है? एक सेब है, ये एक किस्म है सेब की। Okay, pink lady. Next question देख लेंगे, स्टार फ्रूट किस नाम से भी जाना जाता है? ये कैम्बोल कैम्बोला जाना जाता है। 72 देख लेंगे, सॉकलॉट किस सब्जी से बना होता है? वो बना होता है गोभी से। 73 क्वेश्चन है, विश्व का सबसे सुगंधित फल के रूप में किसे जाना जाता है? वो है ड्यूरियन। ओके, 74 एवोकाडोज को किस नाम से भी जाना जाता है? इसे मगरमच्छ नाशपाती के नाम से भी जाना जाता है। 75 क्वेश्चन देख लेंगे, सबसे पुरानी सब्जी किसे माना जाता है? और यह है मटर, सबसे पुरानी सब्जी मानी जाती है। 76 देख लेंगे, क्वेश्चन नंबर है, अधिकांश संतरे के अंदर कितने खंड होते हैं? अधिकांश तक संतरे के एक संतरे के अंदर 10 खंड निकलते हैं, ठीक है। 77 क्वेश्चन देख लेंगे, आलू बुखारा किससे बनाया जाता है? सूखे बेर से बनाया जाता है। ओके, तो आप लोगों को वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, और उम्मीद है कि आप लोगों से कि जो कैंडिडेट अगर मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है। और कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी, और आपके लिए जीके की वीडियो भी ला लाने वाला हूं, तो आप लोग कमेंट बता कमेंट में बता दें किस टॉपिक पे वीडियो लाऊं, जो आपको आप अपने सजेशन दे सकते हैं कि किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप लोगों को। ओके, और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद भाइयों।